अगर आप अपने मोबाइल पे वीडियो एडिटिंग करते हो तो आपने Viva वीडियो ऐप जरूर यूज किया होगा, जो कि एक पेड ऐप होने के साथ साथ चाइनीज ऐप भी है और इंडिया में इसको अब कंप्लीटली बैन किया जा चुका है। उसके बाद आपने काइनमास्टर ट्राई किया हो तो वहां पे भी आपको वाटरमार्क शो होता है और उसको हटाने के लिए आपको सब्सक्रिप्शन परचेज करने पड़ते हैं और ये चलाने में थोड़ा टफ भी है। लेकिन आज के वीडियो में जिस वीडियो एडिटिंग ऐप के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं, ये चलाने में बहुत ज्यादा ईजी है, कंप्लीटली फ्री है, कोई वाटरमार्क यहाँ पे शो नहीं होता। एडवांस लेवल के वीडियो एडिटिंग फीचर आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो एडिटिंग नहीं आती तो आप ऑटोमेटेड वीडियो एडिटिंग की हेल्प ले सकते हैं, यानी कि आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट फाइल सेलेक्ट करनी है और वीडियो एडिटिंग ऑटोमेटिकली हो जाएगी। और अगर आप मैनुअल वीडियो एडिटिंग में इंटरेस्ट रखते हो तो डेफिनेटली बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो वीडियो में आगे आपको यही देखने को मिलेगा। सो हे व्हाट्सअप पीपल, मेरा नाम है अभिनव एंड आप देख रहे हैं True Techy and without wasting any more time let's get straight into the video. तो यहाँ पे जिस वीडियो एडिटिंग ऐप का मैंने आपके सामने जिक्र किया है वो है VITA APP. ये एंड्रॉइड और आईओएस दोनों के लिए अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। कंप्लीटली फ्री है, नॉन चाइनीज है और बेस्ट रिप्लेसमेंट है अदर वीडियो एडिटिंग ऐप्स का, क्योंकि जिस तरीके के इसमें आपको एडवांस लेवल के वीडियो एडिटिंग फीचर मिलते हैं वो अदर वीडियो एडिटिंग ऐप्स में आपको देखने को नहीं मिलते। तो अब आते हैं अपने ऐप टूर पर। यहाँ पे मैंने VITA APP को ओपन कर लिया और तीन मेन ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। लेफ्ट साइड पे आपको मिलेगा प्रोजेक्ट का ऑप्शन, सेंटर में मिलेगा प्लस एंड राइट साइड पे मिलता है टेम्पलेट। तो मैंने आपसे कहा था कि अगर आपको वीडियो एडिटिंग नहीं आती तो आप ऑटोमेटेड वीडियो एडिटिंग की हेल्प से अपने वीडियोस एडिट कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना होगा टेम्पलेट्स में। टेम्पलेट में जाने के बाद यहाँ पे आपको काफी सारी कैटेगरीज मिल जाती है। मैटर नहीं करता कि आप इंस्टाग्राम के लिए, यूट्यूब के लिए या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए यहाँ पे वीडियोज एडिट कर सकते हो। तो मैं चलता हूँ पॉपुलर में, कोई भी एक वीडियो को एडिट करके देखते हैं और यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ ऑन बिल्डिंग। अब इस टेम्पलेट पे मैं अपनी पिक्चर यूज करना चाहूंगा तो उसके लिए बहुत ज्यादा सिंपल है, जस्ट आपने यूज now पे टैप करना है और जोन सी भी आपकी पिक्चर है वो आपने सेलेक्ट कर लेनी है। तो इस टाइप की वीडियो को अगर मैं मैनुअली एडिट करने बैठता तो मेरे घंटों लग जाने थे, लेकिन टेम्पलेट की हेल्प से बहुत ज्यादा ईजी हो गया और आप इसको ऑटोमेटेड वीडियो एडिटिंग भी कह सकते हो। यहाँ पे आपको थाउजेंड प्लस टेम्पलेट मिल जाएंगे, अलग-अलग आप ट्राई कर सकते हो, अपनी स्किल्स को यहाँ पे यूज कर सकते हो। और अगर आप चाहो कि मैं ऑटोमेटेड वीडियो एडिटिंग में थोड़ी वीडियो एडिट खुद से करना चाहता हूं तो वो भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है और उसकी हेल्प से आप अपनी वीडियो एडिटिंग स्किल भी इंप्रूव कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपने अपना यूट्यूब पे नया चैनल स्टार्ट किया है, उसके लिए इंट्रो चाहिए या फिर व्लॉगिंग करते हो तो उस तरीके की टेम्पलेट्स भी आपको इस ऐप के अंदर मिल जाएंगे। मतलब आपका काम बहुत ज्यादा आसान होने वाला है। अब चलते हैं अपनी मैनुअल वीडियो एडिटिंग पे। तो उसके लिए आपको प्लस पे टैप करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आप कोई भी फाइल सेलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपने एक वीडियो शूट किया, उसको एडिट करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पे कोई भी दो फाइल को सेलेक्ट करता हूँ और उन दोनों को अब मैं एडिट करना चाहता हूँ। तो एडिट करने के लिए यहाँ पे आपको क्या-क्या ऑप्शन मिलता है पहले ये देख लेते हैं। यहाँ पे एडिट का एक ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको speed, reverse, volume, copy, delete इस तरीके के ऑप्शन मिलते हैं। मतलब ये जनरल है, ये चाहिए ही चाहिए होते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्पेशल इफेक्ट्स मिलते हैं और इफेक्ट्स कोई ऐसे नहीं कि बिल्कुल नॉर्मल वाले। अगर आपने एडोबी प्रीमियर प्रो चलाया हो तो उस टाइप के इफेक्ट आपको मोबाइल वीडियो एडिटिंग ऐप में देखने को मिल रहा है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो और क्या चाहिए। अब यहाँ पे रेशो बहुत ज्यादा मैटर करता है क्योंकि इंस्टाग्राम के लिए आपको वन रेस टू वन की वीडियो चाहिए, फेसबुक पे तो कोई भी चल जाती है, यूट्यूब के लिए आपको सिक्सटीन रेस टू नाइन चाहिए। तो रेशो में जाके आपको अपनी फाइल का जो एस्पेक्ट रेशो है वो सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको टेक्स्ट का फीचर मिल जाता है, तो टेक्स्ट में आपको बहुत अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे टेक्स्ट मिल जाते हैं। उसके बाद स्टिकर है, म्यूजिक है, तो ओवरले म्यूजिक आप यहाँ पे डाल सकते हो। फिल्टर्स आपको एकदम हाई लेवल के मिल जाते हैं। मैं अगेन आपसे कह रहा हूं, आप कोई भी एक बार कंप्यूटर लेवल का वीडियो एडिटिंग ऐप चेक करो, उसके बाद इस पे आओ, आपको सारे के सारे फीचर्स इस ऐप में देखने को मिल जाएंगे और सब फ्लॉलेसली काम करते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने दो वीडियो को लिया है, मैं चाहता हूं कि इसमें से जो अनवांटेड पार्ट है वो मैं कट करके दोनों को मर्ज कर दूं और दोनों थोड़ी अट्रैक्टिव लगनी चाहिए, वहां पे थोड़े इफेक्ट्स आने चाहिए। तो जो मैंने बीच का पार्ट सेलेक्ट किया है इसको डिलीट कर देता हूं। अब अनवांटेड पार्ट कट करने के बाद मैं इस पे ट्रांजिशन यूज करूंगा जिससे वीडियो थोड़ी अट्रैक्टिव लगे। तो इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे स्पेशल इफेक्ट, डायनामिक लाइट। तो मैं स्पेशल इफेक्ट में चलता हूँ, यहाँ पे सर्किल इन कोई भी यूज करके देख लेते हैं, या फिर और काफी सारे अगर आप ट्राई करना चाहो तो खुद अपने हिसाब से कर सकते हो और आपकी वीडियो एडिटिंग स्किल्स इसी तरीके से इंप्रूव होगी क्योंकि फीचर्स आपको भर भर के मिल रहे हैं। अब जस्ट आपने अपना माइंड यूज करना है और वीडियो एडिटिंग स्किल्स को बढ़ाना है। तो यहाँ पे मैंने वीडियो को एडिट करके एक छोटा सा सैंपल बनाया है जिसमें मैंने फॉन्ट यूज किया है और ट्रांजिशन यूज किया है, जिसके बाद वीडियो थोड़ा अट्रैक्टिव हो जाता है। तो अगर आप व्लॉगिंग करते हो, इंस्टाग्राम पे पोस्ट डालते हो, यूट्यूब वीडियोस बनाते हो, तो उसमें डेफिनेटली आपकी हेल्प करने वाला है क्योंकि आप पीसी या लैपटॉप को हर जगह कैरी नहीं कर सकते और जितने भी सॉफ्टवेयर ये पीसी, लैपटॉप या फिर मोबाइल के लिए भी आते हैं सारे के सारे पेड है, लेकिन इस ऐप के थ्रू आप वीडियो एडिटिंग एकदम ज़बरदस्त कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो। तो ये था overall video regarding Vita mobile video editing app, जो कि कंप्लीटली फ्री है, कोई वाटरमार्क नहीं आता, non Chinese app है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आईओएस और एंड्रॉइड दोनों पे आप इसको यूज कर सकते हो और डेफिनेटली आप इंजॉय करने वाले हो। और यूज करने के बाद एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको ऐप कैसी लगी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जो मन कर दो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.